अब lockdown के समय में बाहर जाना है बिल्कुल बंद और cake खाने का करे मन तो आप इस cake को ट्राई कर सकते हो। इसको बनाना बहुत ही आसान है और इसमें हमने ज़्यादा सामग्री का इस्तेमाल नहीं किया है और जो cake बना है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। आप देखकर ही इसका अंदाज़ा लगा लेंगे फ्रेंड्स। तो आप इस cake को एक बार ज़रूर ट्राई करना और इसको हम एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएंगे, आपको बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। एक बार बनाने के बाद तीन दिन तक एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाएं। मैं SavitaShekhawat, मेरे चैनल पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे हमने cake बनाने के लिए फ्रेंड्स डेढ़ कटोरी मैदा ले ली है। आज हम मैदा के साथ में cake को बनाकर तैयार करेंगे और जिस कटोरी में हमने डेढ़ कटोरी मैदा ली है इसी कटोरी से हम पूरा माप करेंगे फ्रेंड्स, तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लें और उसी से पूरा मेजरमेंट कीजिए। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा बोल ले लिया है और सबसे पहले हम इसके लिए मिश्रण तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे बोल के अंदर हम डाल लेंगे जिस कटोरी से हमने मैदा मापी है डेढ़ कटोरी, उसी कटोरी से यहाँ पे हमें एक कटोरी दही ले लेनी है फ्रेंड्स। यहाँ पे दही जरा सी खट्टी भी होगी तो चल जाएगी, कोई बात नहीं है। मैंने फ्रेश दही का इस्तेमाल किया है। दही को हमने बोल में डाल लिया है। अब सबसे पहले हम दही को विस्क की सहायता से अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए, इसको हमें एक मिनट के लिए इसी तरीके से फेंट लेना है ताकि इसके अंदर बड़े लम्स ना बचें। जहाँ तक संभव हो फ्रेंड्स आप थोड़ी सी गाढ़ी दही का ही इस्तेमाल करें। तो दही को हमने फेंट लिया है। अब इसमें बाकी की सामग्री ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम सेम कटोरी से जिससे हमने मैदा का माप किया था उसी कटोरी से हम यहाँ पे शक्कर ले लेंगे फ्रेंड्स। तो हमने एक कटोरी शक्कर पाउडर लिया है। ये देखिए, बिल्कुल जैसे हमने मैदा नापी थी उसी तरीके की हमने कटोरी शक्कर की भी भरकर ले ली है। तो इसको भी दही के अंदर ऐड कर लेते हैं। अब इसको भी हमें एकदम अच्छे से इसके अंदर मिला लेना है फ्रेंड्स। ये बहुत जल्दी मिल जाता है, इसको ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे ये मिल जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे बेकिंग पाउडर। यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया है और इसको हमने इस तरीके से भर कर लिया है। ये देखिए, चम्मच में रखा, जो खाने वाली चम्मच होती है, उसको बिल्कुल प्लेन करके हमने इसमें ले लिया है। तो ये एक टीस्पून जो होती है मेजरमेंट वाली, उतना ही हो जाता है। अब इसके बाद में हम इसके अंदर डालेंगे बेकिंग सोडा। तो यहाँ पे सोडा हमें लेना है वन फोर्थ चम्मच के बराबर फ्रेंड्स। ये देखिए, वन फोर्थ चम्मच इसमें हम डालेंगे बेकिंग सोडा। तो कई बार फ्रेंड्स क्या है कि कई जन पूछते हैं कि हम इसकी जगह पे इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं क्या। तो आप इनो का इस्तेमाल तो कर सकते हैं, लेकिन ये जो cake है ये बेक होने में और फूलने में इस तरह का नहीं बनता है जैसा कि बेकिंग पाउडर और सोडा का इस्तेमाल से बनता है। अब यहाँ पे हम रिफाइंड ऑयल ले रहे हैं फ्रेंड्स। तो ये हमने आधी कटोरी, सेम कटोरी थी उसी से आधी कटोरी से बिल्कुल थोड़ा सा कम लिया है, ज़्यादा आप ना लें, बिल्कुल थोड़ा सा कम ले लें आधी कटोरी से, और इसको अच्छे से मिला दें। मिलाने के बाद में अब इसको हम साइड में रख देते हैं ढककर और बाकी की तैयारियां कर लेते हैं जब तक इसको एक दो मिनट हो जाएगा रखे हुए।
तो उसके बाद में हम इसका बैटर तैयार करेंगे, साइड में रखेंगे और जब तक हम हमारी जो मैदा है उसको छान कर ले लेते हैं। और फ्रेंड्स, एक बात आप ध्यान रखें कि जब भी आप cake बना रहे हैं तो पूरी सामग्री को एकदम अच्छे से छान कर लें। छानने से जो cake बनेगा ना हमारा बहुत ही अच्छे से फूलता है, एकदम बढ़िया cake बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पे हमने पूरी मैदा को छान लिया है। अब इसको भी साइड में रखते हैं और बाकी की तैयारियां करेंगे। तो आज हम cake बनाने के लिए क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो cake पे सजाने वाली चेरी आती है ना उससे cake बनाकर तैयार कर रहे हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप ड्राई फ्रूट ले लें और उनको बारीक बारीक स्लाइस में कट कर लें और उसका इस्तेमाल कर लें, या फिर आप टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे चेरी को एकदम इस तरह के बारीक स्लाइस में कट कर लिए हैं, जैसे टूटी फ्रूटी का साइज़ होता है ना उसी तरीके का हमने इसको कट किया है। और साथ में एक छोटा चम्मच हमने मैदा ले ली है, इसके ऊपर हम अच्छे से मैदा लपेटेंगे। ऐसा करने से होगा क्या कि जब हम cake बनाते हैं ना तो ये पूरी तरह से तले में नहीं बैठती हैं जाके, ये ऊपर अच्छे से डेकोरेट होके रहती हैं फ्रेंड्स। तो इसको साइड में रख लेते हैं। और ये हमने Cooker लिया है, आज हम Cooker में बनाएंगे इस cake को। और Cooker में मैंने एक कटोरी नमक डाल लिया है, ये वो वाला ही नमक है, इससे मैं पहले कई बार cake वगैरह बेक कर चुकी हूँ, बिस्किट बेक कर चुकी हूँ, तो ये ख़राब नहीं होता है। आप इसको किसी डब्बे में भर कर रख लें और दोबारा जब भी बेकिंग का काम करना हो आपको तो इसको डालकर आप कर सकते हो। अब इस Cooker में एक इस तरीके का स्टैंड रख देंगे और इसको हम गर्म होने के लिए रख देते हैं ढक्कन लगाकर। इसको 10 मिनट के लिए हमें प्रीहीट करना है और ढक्कन लगाएंगे तो हम बिसल निकाल लेंगे और जो इसका रिंग है वो इसी के अंदर रहने देंगे, लीड हमें नहीं निकालनी है इसकी। तो इसको भी ऊपर से ढक्कन लगा देते हैं और इसको गर्म होने देते हैं। और यहाँ पे हमने जो गोल बनाकर रखा था दही, ऑयल और शक्कर का, वो इस्तेमाल करेंगे अभी फ्रेंड्स। तो इसी बोल के अंदर हम हमारी मैदा डाल लेंगे, जो हमने मैदा छान के रखी थी वो डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। अगर मैदा आप बड़ा cake बना रहे हो और मैदा ज़्यादा है आपकी तो आप थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करें, एक साथ डालेंगे तो लम्स हो जाएंगे। यहाँ पे हमने थोड़ी ही मैदा का इस्तेमाल किया है तो ये थोड़ी सी है तो ये अच्छे से घुल जाती है, इसमें दिक्कत नहीं आती है। अब इसके अंदर डाल लेते हैं थोड़ा सा नमक। इस cake में आप नमक ज़रूर डालिए, इससे इसका जो टेस्ट है ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और थोड़ा सा डालेंगे इसमें वेनिला एसेंस, कुछ बूंदे डालने के बाद में इसकी, और इसको अच्छे से मिला लेते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर ले। अगर आपको लगे ये पेस्ट थोड़ा सा गाढ़ा है और आपको विस्क चलाने में दिक्कत हो रही है तो बिल्कुल एक से दो छोटे चम्मच ही इसके अंदर हमें पानी ऐड करना है। और ये बैटर है हमारा ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, इस तरह का गाढ़ा बैटर होना चाहिए, तो cake जो है एकदम ही बढ़िया बनेगा। अब इसके अंदर थोड़ी सी जो हमने चेरी ली थी कट की हुई वो इसके अंदर डाल लेते हैं और साथ में थोड़े से हम इसमें काली वाली किशमिश ऐड कर रहे हैं। आप इसको किशमिश के साथ में भी बना सकते हो, चाहे किशमिश के स्लाइस भी कट कर लें आप और फिर उसके ऊपर मैदा लगा लें, कौन सी भी किशमिश के साथ आप इसको बना सकते हैं। तो इससे ये थोड़ा सा कलरफुल भी दिखेगा और इसका जो स्वाद होता है वो भी बढ़ जाता है। अब इसको हम टीन में रखेंगे, जल्दी से इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, ये तैयार हो गया है। तो यहाँ पे पहले टीन को हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया और ऊपर से एक छोटा चम्मच मैदा डालकर इसमें सूखी मैदा डालकर अच्छे से लगा ली हमने। तो ऐसा करने से cake आपका बिल्कुल भी इसके अंदर नहीं चिपकेगा, बिल्कुल आसानी से डिमोल्ड हो जाएगा। तो पूरा बैटर इसके अंदर भर लेंगे और फिर बैटर को हमें थोड़ा सा इस तरीके से कर लेना है ताकि इसके अंदर एयर बबल्स हों वो निकल जाए और ऊपर से हम चेरी और किशमिश के साथ इसको डेकोरेट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने टीन को कर लिया है तैयार। अब जल्दी से इसको हमें Cooker में रखना है या हम ज़्यादा समय इसको बाहर नहीं रखेंगे। तो Cooker भी हमारा प्रीहीट हो गया है फ्रेंड्स। इसमें से अच्छे से आप हाथ ऊपर करके देखेंगे तो जल लगनी चाहिए हाथ पे एकदम गरम गरम। तो यहाँ पे Cooker जो है एकदम पूरी तरह से प्रीहीट है। इसको हमने फुल आंच पे छः सात मिनट तक प्रीहीट कर लिया है। इसके बाद में अब इसमें टीन रख देते हैं। और आपने ये रिंग देखा होगा ना, इसमें ये हमने जो गैस के ऊपर लगा होता है ना फ्रेंड्स, उसी रिंग का इस्तेमाल किया है, क्योंकि मेरे पास वो प्लेट नहीं है और इसमें छलनी आ नहीं रही है तो मैंने इस पर रिंग रख ली है थोड़ी सी। इसमें डायरेक्ट इसकी जो ईट है वो पूरी इस पे टीन पे ना लगे, तो ऐसा करने से cake जो है तले में से जला जला नहीं होता है, वो एकदम क्लियर बहुत ही बढ़िया सा पककर निकलेगा। अब Cooker पे हमने ढक्कन लगा दिया है फ्रेंड्स और इसको हम लगभग अब 40 मिनट तक पकने देंगे, क्योंकि cake को धीमी आंच पर पकने में टाइम लगता है। तो यहाँ पे हम अब गैस का फ्लेम लो करके इसको छोड़ देते हैं। बीच में मैं आपको जानकारी के लिए एक दो बार दिखा दूंगी। मैं तो इसको अगर बनाती हूँ घर में तो सीधा ही 40 मिनट में खोलती हूँ, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे इसको पकते पकते 20 मिनट हुए हैं और ये अच्छे से फूलने लगा है। आप देख रहे होंगे ना, बिल्कुल फूल कर ये ऊपर आने लगा है। तो ये इसी तरीके से अगर आपको डर लगे कि cake जल ना जाए या फिर वो फूल रहा है या नहीं, तो आप एक दो बार बीच में इसको खोल कर चेक कर सकते हो। लेकिन जैसे ही आप इसको खोलेंगे और ढक्कन लगाएंगे तो गैस को एक मिनट के लिए आप फुल कर दें और फिर आप इसको लो फ्लेम पे छोड़ें। और ये देखिए इसका पूरे 40 मिनट बाद का क्लिप है फ्रेंड्स। तो देखने में ये लग रहा है पक गया है, लेकिन इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक चाकू ले लिया है, इसको डालकर देखेंगे, ये बिल्कुल क्लियर निकला है, इसका मतलब ये पक चुका है। अगर आपको लगे थोड़ा बहुत कच्चा है, बैटर चिपक रहा है, तो आप थोड़ी सी देर और पका लें, लेकिन हमारा cake जो है पक चुका है। यहाँ पे हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसको हम ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए Cooker में ही रहने देंगे। उसके बाद में इसको हम बाहर निकाल लेंगे और पूरी तरह से इसको हमें ठंडा होने के बाद डीमोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने इसको आधे घंटे पौने घंटे के लिए छोड़ दिया था, ये एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब इसको हम डीमोल्ड करेंगे फ्रेंड्स। आप इस तरीके से हाथ में उठाकर देखें, अगर ठंडा हो गया है तो इस तरीके से चाकू से आप पूरे इसके जो किनारे हैं वो अच्छे से फ्री कर लें, उसके बाद में आप इसको निकालें। अब इस पे एक प्लेट को उल्टा रखेंगे और इसको सीधा कर लेते हैं और इस टीन को हम इस तरीके से हल्का सा हिलाकर उठा लेंगे तो cake जो है बिल्कुल आसानी से निकल आएगा। और cake आप देख रहे होंगे कितना अच्छे से पका है, बिल्कुल भी नहीं चिपका है, नहीं जला है और इसको पकने में 40 मिनट का टाइम लगा है। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा cake बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखना। अब इसको हम कट करके भी आपको दिखा देते हैं कि ये अंदर तक कैसा पका है। तो हम चाकू से इसको कट कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे चाकू को आप बिल्कुल सेफ्टी से चलाएं क्योंकि इसके अंदर जो किशमिश और चेरी है ना, इनके कारण cake जो है हल्का सा शेप उसकी बराबर नहीं रहती है। अगर आप इस तरीके से कट करेंगे तो ये बिल्कुल शेप में कटेगा। अब इसका स्लाइस निकाल कर मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना जालीदार बना है और देखने में भी कितना सॉफ्ट लग रहा है और वास्तव में ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना था और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप भी इस टाइम पे अपने बच्चों को इस cake को बनाकर ज़रूर खिलाइए, सभी को बेहद पसंद आएगा। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।